हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको क्लास ट्वेल्व सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter issue of debenture from the book of T S Grewal के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर ट्वेल्व और थर्टीन को करवाने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पिछले जो ग्यारह क्वेश्चन है वो मैं अपनी वीडियोज़ में मेरे चैनल में अपलोड कर चुका हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वहाँ से वो वीडियोज़ देख लीजिए, क्वेश्चंस को देख लीजिए, ठीक है जी। तो ये है बेटा मेरे पास बुक क्लास ट्वेल्व की, टी एस ग्रेवाल की बुक है, अकाउंटिंग फॉर कंपनीज का वॉल्यूम टू, जिसका एडिशन है टू जीरो टू वन, ठीक है जी। उसका ट्वेल्थ क्वेश्चन और थर्टीन क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है जी। ट्वेल्थ क्वेश्चन ये देखिए, ये रहा twelfth question. Alka limited issued five thousand ten percent debentures of hundred each at a discount of ten percent, ठीक है जी। तो चलिए ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ पूरी तरीके से, ठीक है जी। अलका लिमिटेड, तो यहाँ से ट्वेल्थ क्वेश्चन की अगर बात करें तो किसका है वो, अलका लिमिटेड कंपनी का नाम है, ठीक है जी। उन्होंने इशू करने हैं five thousand ten percent debentures issue करने हैं, ओके जी, टेन परसेंट debentures इशू करने हैं ऑफ रुपीज़ थाउजेंड ईच, थाउजेंड ईच का, ठीक है, at a discount, discount of ten percent, ten percent discount पे इशू करने हैं। तो इसका मतलब वो आ जाएगा नौ सौ प्लस हज़ार, ये सौ, इस तरीके से बनेगा ना वो फिर, okay. At redeemable at a premium of five percent after five year, इसका हमें कुछ नहीं करना, ये पाँच साल बाद देखना है, इसका हमें सिर्फ इशू की ही एंट्रीज करनी है यहाँ पे। According to the term issue of, of issue पाँच सौ was payable on application, application पे कितने हैं पाँच सौ, और अलॉटमेंट पे वो क्या कह रहा है एंड बैलेंस ऑन अलॉटमेंट, तो ये आएगा चार सौ प्लस सौ, तो इस हिसाब से ये नौ सौ प्लस सौ बनेगा, ठीक है जी, बिकॉज डिस्काउंट का है और वो टोटल वैल्यू उसकी हज़ार से ज़्यादा नहीं जानी चाहिए। Record the following entries in the books of, हाँ जी, किसमें करनी है आपको, अलका लिमिटेड में ना, हाँ ठीक है, रिकॉर्डिंग की तो करनी है हमें सिर्फ, और इसका कुछ नहीं करना ना, ये कोई प्रो राटा का केस है, सिंपल है, दो इंस्टॉलमेंट में पैसे आने हैं। ये जर्नल एंट्रीज मैं आपको यहाँ कर देता हूँ, इसकी फॉर्मेट बनाना ज़रूरी है, मैं आपको बार बार याद दिलाता रहता हूँ हर वीडियो में, हर क्वेश्चन करते वक्त, बिना फॉर्मेट में accounts का कोई म-, मतलब नहीं रहता, accounts में फॉर्मेट्स बहुत ज़रूरी हैं। ये सीरियल नंबर लिख लीजिए क्योंकि डेट तो नहीं है, ठीक है जी। Particulars, ledger folio, debit, credit, rupees, पहला पहला आएगा bank account debited to debenture application, ठीक है जी। इसमें आएगा being application received for five hundred debenture applicants के से, ठीक है जी। तो वो कितना बन जाएगा आपका, पच्चीस लाख बन जाएगा, क्योंकि ये किससे मल्टीप्लाई होगा, पाँच हज़ार शेयर हैं, डिबेंचर इशू करने हैं और पाँच सौ के हिसाब से, तो ये आ गया पच्चीस और एक दो तीन चार पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, तो ये पच्चीस लाख आ गया। कितना आ गया बेटे? पच्चीस लाख। तो ये सारा पैसा डिबेंचर में चला जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा debenture application account debited to ten percent debentures account, ठीक है। तो ये पच्चीस लाख का पच्चीस लाख कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा? डिबेंचर अकाउंट में, क्योंकि ना कोई ये प्रो राटा है, ना कोई ओवर सब्सक्रिप्शन, अंडर सब्सक्रिप्शन, सारे के सारे पैसे चले जाएंगे। जिन्होंने अप्लाई किया था हमने उन सबको debentures इशू किए हैं, बीइंग debentures इशूड, ठीक है जी। उसके बाद हम क्या करेंगे, थर्ड में debenture allotment issue, allotment due करेंगे। Debenture allotment account debited discount on issue of debenture account debited to ten percent being allotment becomes due. तो ये कितना आ जाएगा, ये आएगा पाँच हज़ार इंटू चार सौ रुपया, तो ये आ गया बीस लाख रुपया, ठीक है जी। और ये आएगा पाँच हज़ार इंटू सौ, तो ये आ गया पाँच इंटू सौ, ये पाँच लाख आ गया। तो टोटल कितना बन गया, पच्चीस लाख। और हमें पैसे आने कितने हैं, बैंक में कितने पैसे आने हैं, bank account debited to debenture allotment account, तो ये आ गया हमारा बीस लाख रुपया, डिस्काउंट के अलावा पैसा आ गया बीस लाख। बीइंग अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, ठीक है जी। और अब क्रॉस चेक मैंने जैसे आपको सिखाया था, पच्चीस और बीस कितने बन गए, पैंतालीस लाख, ठीक है ना, पच्चीस ये और बीस ये पैंतालीस लाख बन गया ना। और अब देखो नौ सौ रुपया ही हमारे पास आना था, तो पाँच हज़ार debentures का नौ सौ रुपये के हिसाब से पैंतालीस, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो ये बन गया पैंतालीस लाख रुपया, आ गया पैंतालीस लाख रुपया, ठीक है जी, ओके जी। चलिए ये था हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन। अब मैं आपके सामने करूंगा थर्टींथ क्वेश्चन। थर्टींथ क्वेश्चन कौन सा है ये देखिए, वो अब शुरू हो जाएगा topic issue of debentures for consideration other than cash का। ये देखिए ये क्वेश्चन है थर्टींथ, जॉय लिमिटेड कंपनी, हाँ ये वाला क्वेश्चन मैं रीड कर रहा हूँ। तो यहाँ लिख लेते हैं पहले <clears throat> question का नंबर थर्टींथ क्वेश्चन।
उसमें एक कंपनी है Joy limited company bought a building. तो सबसे पहले बॉट ए बिल्डिंग की हमें जर्नल एंट्री पास कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ इसमें परचेज कंसिडरेशन कैसे निकालनी है। ठीक है जी, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपने ऐसे क्वेश्चन शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में भी करे थे, ठीक है, लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार अच्छी तरह करवा देता हूँ। <coughs> तो यहाँ पे आएगा अगेन सीरियल नंबर, ये आ गया particulars, ledger folio, debit, credit, rupees, rupees, journal. पहला क्या है, हमने बिल्डिंग खरीदी है, बिल्डिंग खरीदी किसने है, ये हम बना रहे हैं Joy limited, Joy limited, in the books of Joy limited की बुक्स हैं, ठीक है। बिल्डिंग उसने उन्होंने खरीदी है, बिल्डिंग अकाउंट डेबिटेड टू क्या आएगा, वेंडर का नाम नहीं दिया तो हम सिर्फ वेंडर लिखेंगे, वेंडर या क्रेडिटर कुछ भी लिख लीजिए। Being building purchased on credit, उधार पे खरीदी है ना उन्होंने, तो कितने की खरीदी है, नाइन लाख, नाइन लाख की, ठीक है जी। अब उन्होंने क्या करना है, उसकी पेमेंट करनी है, यहाँ आएगा वेंडर अकाउंट, ठीक है, अकाउंट तो लिखने की जरूरत नहीं है, वेंडर डेबिटेड टू, डिस्काउंट पे इशू करना है ना उन्होंने, तो यहाँ आ जाएगा discount on issueofdebenture account debited to debenture issue करने हैं, कौन से, टेन परसेंट debentures, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ नंबर ऑफ debentures कैसे निकालने हैं। ये आ जाएगा total purchase consideration upon issue price, upon कितना आएगा, इशू प्राइस माइनस डिस्काउंट करके, ठीक है। तो परचेज कंसिडरेशन कितनी है, नौ लाख की, और इशू प्राइस कितना का बोल रहा वो, फेस वैल्यू कितने की बोल रहा वो, सौ रुपये की, सौ रुपये में से दस परसेंट माइनस कर दो तो नब्बे रुपये आ गया, तो ये इससे कट गया, एक एक से कट गया, एक दो चार जीरो आ गई, तो ये दस हज़ार नंबर ऑफ debentures इशू हो गए। तो इसका मतलब ये आ जाएगा आपका दस हज़ार डिबेंचर इंटू सौ करके, हाँ जी, ये आ जाएगा दस लाख रुपए यहाँ पे, ओके। और नौ लाख आपको उसको पे करने थे, और एक हज़ार किस में, एक लाख किस में चला जाएगा, डिस्काउंट इशू में चला जाएगा, डिस्काउंट ऑन इशू में, ठीक है। तो being Debentures issued on discount to vendor, ठीक है जी। ये नीचे वाला आपका वर्किंग नोट का पार्ट रह जाएगा। स्टूडेंट्स बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इन क्वेश्चंस को आप दोबारा करके देखिए और मैं डोंट वरी सारे क्वेश्चन करवाऊंगा इसके, आप एक बार इसको अच्छी तरह देख लीजिए। पहले हमने बिल्डिंग खरीदी है, बिल्डिंग को फिर हमने क्या किया, vendor account debited, discount account debited, ठीक है जी, ओके, टू debentures. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला याद रखिए, नंबर ऑफ debentures. अगर प्रीमियम होता तो यहाँ इशू प्राइस प्लस प्रीमियम कर देते, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन यही कंक्लूड होता है। I hope कि आपको ये दोनों क्वेश्चन अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को देखना ना भूलना। ओके जी, डन।